हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल JNP zone में। दोस्तों, आज हम लोग samvidhan sabha से जुड़े हुए वन लाइनर को देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय samvidhan sabha की प्रथम बैठक कब हुई? तो 9 दिसंबर 1946 को भारतीय samvidhan sabha की पहली बैठक आयोजित हुई। नेक्स्ट, samvidhan sabha की अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अस्थायी अध्यक्ष पूछा जाए तो सच्चिदानंद सिन्हा, एस एन सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा। नेक्स्ट, samvidhan sabha की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट, सर्वप्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा samvidhan sabha के गठन की मांग कब और कहाँ रखी गई? तो 1936 ईस्वी फैजपुर अधिवेशन। नेक्स्ट, भारत में samvidhan sabha गठित करने का आधार क्या था? तो कैबिनेट मिशन योजना 1946। नेक्स्ट, भारत में संविधान कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ। नेक्स्ट, samvidhan sabha ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत या अंगीकृत किया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत या स्वीकृत किया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही कुछ ऐसे अनुच्छेद थे जिन्हें लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट, samvidhan sabha का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ? तो दिल्ली में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट, संविधान के प्रारूप पर कितने दिन बहस हुई? 114 दिन बहस हुई थी। samvidhan sabha के कुल कितने अधिवेशन हुए? तो कुल 11 अधिवेशन हुए थे। नेक्स्ट, संविधान को बनने में कितना समय लगा? 2 वर्ष 11 माह 18 दिन। नेक्स्ट, मूल संविधान में कितने अनुच्छेद थे? 395, 395 अनुच्छेद थे। मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? 8 अनुसूचियां हैं, वर्तमान में 12 अनुसूचियां हैं। नेक्स्ट, संविधान में कितने अध्याय हैं? तो कुल 22 अध्याय हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रीय प्रतीक को आधिकारिक रूप से कब मान्यता मिली? 26 जनवरी 1950 को।
नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय गान को आधिकारिक मान्यता किस दिन प्राप्त हुई? तो 24 जनवरी 1950। नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए samvidhan sabha की जो प्रमुख समितियाँ हैं उनके अध्यक्ष कौन हैं, हम लोग एक स्लाइड के माध्यम से देखते हैं। तो पहला, संघ समिति के अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। संघीय समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रारूप समिति अभी बताए थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक संबंधी समिति के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राज्यों के संचालन समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू। संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये कुछ प्रमुख समितियां हैं और उनके अध्यक्ष हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। संविधान के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किस व्यक्ति ने की थी? तो बाल गंगाधर तिलक ने की थी। नेक्स्ट, samvidhan sabha का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? B N Rao. Next, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, samvidhan sabha द्वारा भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर कब किया गया? तो 24 जनवरी 1950 को हस्ताक्षर किया गया। नेक्स्ट है, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय क्यों लिया गया था? क्योंकि इस दिन कांग्रेस, यहाँ पर छोटा वाला सा रहेगा, क्योंकि इस दिन कांग्रेस इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था, इसलिए 26 जनवरी के दिन भारतीय संविधान को लागू किया गया। नेक्स्ट है, भारत में किस तिथि को विधि दिवस के रूप में मनाया जाता है? 24 नवंबर को। 24 नवंबर को विधि दिवस के रूप में मनाया जाता है। जन गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया गया? तो 24 जनवरी 1950। तो ये हमारे samvidhan sabha से जुड़े हुए सीरीज समाप्त होती है। और हाँ, ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक और कमेंट के ज-, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you, thank you, धन्यवाद।